चंबल में अक्सर डाकू क्या काम किया करते थे, जब जंगल में इधर से उधर जाते थे, रास्ते में उन्हें कोई गांव पड़ता था तो उस गांव के किसी रसूखदार व्यक्ति के पास सूचना भिजवाया करते थे कि भाई आज के खाने का इंतज़ाम तुम कर लेना, आज हम सब लोग तुम्हारे साथ ही खाना खाएंगे। गांव का जिम्मेदार रसूखदार व्यक्ति खाने का इंतज़ाम करता था और ऐसे ही लगातार चलता चला जाता था। आज की कहानी में जिस डाकू की सुनाने जा रहा हूं, इस डाकू से बहुत बड़ी भूल हो जाती है और यही भूल उसकी ज़िंदगी का अंत बन जाती है। दरअसल जिस घर में वो खाना खा रहा था और खाना खाने के बाद ही पुलिस से मुठभेड़ शुरू हो जाती है। उसे लगता है कि इस घर के व्यक्ति ने ही मेरी मुखबिरी की है और इसी बात का बदला लेने के लिए उसने एक दो नहीं छः लोगों की हत्या कर दी। और ये बात बहुत ज़्यादा वायरल होती है, बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंचती है। इस बात को लेकर लोगों में खासा उबाल पैदा हो जाता है। तब उस प्रदेश के मुख्यमंत्री ने कहा था कि इस दिवाली पर वो दीपक नहीं जलाएंगे जब तक कि उस व्यक्ति का अंत ना दिख लें। और इसके बाद फिर पुलिस शुरू हो जाती है उस व्यक्ति का अंत करने के लिए। डाकुओं की तरफ से कहा जाता है कि उस डाकू को मारने के लिए एक दो नहीं दस हजार पुलिस वाले आए थे, जबकि पुलिस के ऑफिशियल रिकॉर्ड में था कि पंद्रह सौ पुलिस वाले उसको मारने के लिए गए थे। आज की कहानी उसी डाकू की है जिसको लोग पान सिंह तोमर के नाम से जानते हैं, जो कभी अपना आप को डाकू कहलवाना पसंद नहीं करता था, बल्कि बागी कहलवाना पसंद करता था। वो कहता था कि हम तो बागी हैं, डकैत तो संसद में होते हैं। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं उस्मान सैफ़ी। आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है मध्य प्रदेश के मुरैना ज़िले की। कहानी मैं शुरू करता हूँ। एक अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी की बात है। सुबह के लगभग ग्यारह बजे के आसपास का वक्त रहा होगा। वहाँ के एसपी थे भिंड के विजय रमन। विजय रमन के पास एक सिपाही दौड़ता हुआ आता है और आके कहता है कि सर, एक मुखबिर है, सूचना लेके आया है, आपसे बात करना चाहता है, आपसे मिलना चाहता है। तो विजय रमन साफ कह देते हैं कि मुझे किसी से नहीं मिलना है, अगर मिलेंगे तो अकेले में मिलेंगे, चुपके से मिलेंगे, सबके सामने नहीं। अगर पुलिस डाकुओं पर नज़र रखती है तो डाकू भी पुलिस पर नज़र रखते हैं। यदि ये बात किसी को पता चल गई कि मुखबिर ने आकर सूचना दी है तो उस मुखबिर की जान को भी खतरा हो सकता है। अब यहाँ से विजय रमन एक जगह निर्धारित करते हैं, उस मुखबिर को वहाँ बुलाया जाता है और यहाँ पर तीन ऑफिसर मिलते हैं। एएसपी बीएल हांडा होते हैं, डीएसपी वाईएस गौरैया होते हैं और साथ ही एसपी विजय रमन। तीनों ही मीटिंग करते हैं। वो व्यक्ति कहता है कि साहब, आज जो गांव है रठियापुर, यहाँ पर पान सिंह तोमर आने वाला है और बस आप टाइम से पहुंच जाइए और फिर देखना आप आज उसको मार ही डालेंगे। ये बात सुनने के बाद एसपी को लगता है कि यार ये हमेशा झूठ बोलता रहा है, एक दो बार नहीं, पहले भी कई बार इसने सूचनाएं दी, तीन चार बार, और वो हमेशा सूचनाएं झूठी ही निकलती थीं। लेकिन इसी बीच में एक पुलिस वाला, एक सब इंस्पेक्टर खड़ा हुआ था। वो कह रहा था कि साहब, कई दिन से छुट्टी मांग रहा हूँ लेकिन आप छुट्टी नहीं दे रहे हैं।
और आज छुट्टी तो देनी ही पड़ेगी, आपको पता नहीं है मेरे पिताजी एक्सपायर हो गए हैं। दरअसल वो सब इंस्पेक्टर कई दिनों से लगातार छुट्टी मांग रहा था एसपी से, लेकिन एसपी कहते थे कि नहीं, यहाँ पर लोगों की ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए आपको यहीं रहना है। और जब वो मौत की सूचना लेके आता है अपने पिताजी की, तो एसपी साहब बड़ा अफसोस जाहिर कर रहे थे कि मुझे इसको छुट्टी दे देनी चाहिए थी, गलत हुआ, मुझे इसे रोकना नहीं चाहिए था। लेकिन इसी बीच में जो डीएसपी साहब होते हैं वो उम्र से बड़े हो, होते हैं। एसपी साहब की उम्र उस टाइम लगभग इकतीस या बत्तीस साल के आसपास रही होगी, जबकि इनकी उम्र पचास साल से ज़्यादा थी। डीएसपी डीएसपी वाई एस गौरैया वो कहते हैं कि सब शुभ संदेश है, शुभ समाचार है, तैयारी कर लीजिए, आज ही एनकाउंटर होगा। बस इतना था। एसपी साहब इन सब बातों को नहीं मानते थे, लेकिन डीएसपी मानते थे। अब यहाँ से आसपास को सूचना दी जाती है, लेकिन इन दोनों मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री थे अर्जुन सिंह ने, उन्होंने ये तय किया था कि किसी भी डाकू को मारने के लिए आप जाएंगे, उसका एनकाउंटर करने के लिए जाएंगे या मुठभेड़ सामना सामना होगा, तो आप उससे कम से कम दस गुना ज़्यादा पुलिस वाले लेके जाएंगे। अगर वो दस हैं तो सीधा सौ ले लेके जाएंगे। और यहाँ की सूचना मिली थी लगभग अट्ठारह डकैत इस गांव में हैं। जब अठारह की सूचना मिलती है तो यहाँ से इंतज़ाम किया जाता है, पुलिस लाइन फ़ोन किया जाता है, थानों को फ़ोन किया जाता है, लेकिन महज एक सौ बीस पुलिस वाले ही मौके पर मिलते हैं। अब यहाँ से चल देते हैं, शाम के साढ़े पाँच या छः बजे के आसपास का वक्त रहा होगा। ये गांव ऐसा था, इसके बीस किलोमीटर तक कोई जंगल नहीं था और चारों तरफ से घिरा हुआ था, एक तरफ सड़क से, एक तरफ नहर से और दूसरी तरफ इस तरह से ये लगातार ये चारों तरफ से घिरा हुआ था। तो इसी जगह को इन्होंने घेर लिया। अब पुलिस ने तीन टीम बनाई, एक टीम वो जो नहर के इस किनारे पर हैं और दूसरी टीम बनाई उन्होंने जो गांव की एक दो छतों पर रहना था, और तीसरी टीम वो थी जो खुद एसपी साहब, डीएसपी साहब और एएसपी साहब, तीनों अधिकारी एक साथ एक जगह मौजूद मौजूद होते हैं। अब इनके पास छत्तीस एसएलआर और हथियार थे, ज़्यादा आधुनिक हथियार उन दोनों हुआ नहीं करते थे। अब ये लग जाते हैं। तभी एक आदमी दौड़ता हुआ भागता हुआ आता है, क्योंकि हल्का सा अंधेरा हो चुका था, गांव की स्थिति सामान्य थी, जैसे रोज़मर्रा की तरह कुत्ते भौंकते हैं वैसे कुत्ते भौंक रहे थे, जैसे जानवर जंगल से आते हैं, जैसे लोग अपने खेतों से आते हैं, वैसे ही बिल्कुल रो, रोज़ की तरह रोज़मर्रा की तरह लोग ज़िंदगी जी रहे थे। लेकिन पुलिस वालों ने अपना अपना रास्ता पहले ही तय कर लिया, किसको कहाँ खड़ा होना, किसको कैसे रहना है। धीरे धीरे जैसे अंधेरा होता है, एक व्यक्ति उन डाकुओं को शक होता है कि पुलिस ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया है, और जब यहाँ से वो दौड़कर भागकर जाता है तो एक सिपाही उसको पकड़ लेता है, पकड़कर खींचते हुए लाता है। उसने अपने चेहरे पर एक तरह से राख सी लपेटी हुई थी और लाकर एसपी के सामने विजय रमन रमन के सामने जब ला के खड़ा कर देता है तो विजय रमन कहते हैं कि कहाँ है तुम्हारा सरदार? तो वो कहता है कि मुझे क्यों मार रहे हो, तुम्हारा बाप मेरे पीछे है, अगर मारना है तो अपने बाप को मार कर दिखाओ। वो इतना आत्मविश्वासी था, उसे लग रहा था कि इसे मार नहीं पाएंगे। और यही बात पान सिंह तोमर भी कहता था। शाम को साढ़े छः सात बजे के आसपास से मुठभेड़ शुरू होती है और लगभग साढ़े बारह तेरह घंटे तक मुठभेड़ चलती रहती है।
पुलिस वाले गोली चलाते हैं, लेकिन वो रुक के पहले गोली बदमाशों की तरफ से, गुंडों की तरफ से चलती है और लगातार जब गोली चल रही है और चलते चलते रात के 12 या 1 बजे के आसपास डकैतों की तरफ से थोड़ी सी शांति हो जाती है। तभी पुलिस वालों को लगता है कि अब इनके पास है नहीं हथियार, गोलियां ख़त्म हो चुकी हैं। और जब गोली चलती है तो उसमें 9 डकैत मारे जाते हैं और उन्हीं में एक डकैत होता है जिसका नाम पान सिंह तोमर होता है। पान सिंह तोमर भी मारा जाता है। इस बात की तस्दीक हो जाती है, मुख्यमंत्री को फ़ोन किया जाता है, सूचना दी जाती है कि साहब वो मारा जा चुका है। और यहीं से लोगों के दूर दूर तक जब बीबीसी इस रिपोर्ट को चलाता है तो ये रिपोर्ट पूरी दुनिया में फैलती है। बीबीसी जब इस रिपोर्ट को चलाता है तो उसमें साफ-साफ उसकी शुरुआती जीवन के बारे में बताया गया था कि एक लड़का जिसने मध्य प्रदेश का एक ज़िला होता है मुरैना और उसका गांव होता है भिड़ोसा, 1 जनवरी 1932 को ये पैदा होता है। जब ये 4 साल का था तो इस उम्र में बच्चे चलना सीखते हैं, बात करना सीखते हैं, और इसी उम्र में ये बच्चा इतनी तेज़ दौड़ता था कि इसकी दौड़ को देखकर लोग हैरान रह जाते थे कि ये बच्चा बहुत तेज़ दौड़ता है। जब वो 17 साल की उम्र में आता है तो वो सेना ज्वाइन कर लेता है और सेना ज्वाइन करने के बाद उसको रुड़की के बंगाल इंजीनियरिंग में तैनाती मिल जाती है। और यहीं से जब वो खाने का वक्त होता था, सुबह नाश्ते का होता था, दोपहर में या शाम को खाने का लिए जब लाइन में लगते थे तो उसको उतना खाना नहीं मिलता था जितनी क्या उसकी भूख होती थी। सेना में काम ज़्यादा करना होता था और उसकी भूख ज़्यादा होती थी, तो वो एक दिन मैस में जाकर लड़ने लगता, कहता कि जितना खाना तुम देते हो मुझे, मेरा उससे पेट नहीं भरता, मुझे उससे ज़्यादा खाना चाहिए। तभी वो दो तीन रोटियां उठाकर ज़बरदस्ती अपनी थाली में रख लेता है और वहाँ से चले जाता है। तभी पीछे से आवाज़ लगती है कि अगर तुम्हें इतनी ही भूख लगती है तो तुम अपनी भूख को मिटाने के लिए स्पोर्ट्स में क्यों नहीं चले जाते? स्पोर्ट्स में जाओगे तो वहाँ जाकर तुम्हें मुँह खाना मिलेगा, बहुत सारा दूध मिलेगा, फल मिलेंगे, सारी इच्छाएं तुम्हारी पूरी हो जाएंगी। ये बात सुनने के बाद पान सिंह तोमर को लगता है कि ये तो बहुत अच्छा है, अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर क्या कहने। वो सीधा जाता है, जाकर अपने अधिकारियों से कहता है कि साहब मुझे स्पोर्ट्स में ले लो और स्पोर्ट्स में मैं शामिल होकर मैं कुछ करना चाहता हूँ। बोले क्यों आना चाहते हो स्पोर्ट्स में? कि साहब मुझे भूख ज़्यादा लगती है खाना खाने के लिए, वहाँ खाना ठीक से मिलता नहीं है। जब इस बात को सुनते हैं अधिकारी तो उन्हें ताज्जुब होता है, लेकिन वो कहता है तुम क्या काम कर सकते हो? बोले मैं दौड़ सकता हूँ। दौड़ का उसका एक अभ्यास कराया जाता है और उस दौड़ में वो बाकी बाजी मार लेता है। जब वो दौड़ता था तो लोग कहते थे कि इससे अच्छा कोई दौड़ ही नहीं सकता। उन दिनों मिल्खा सिंह का नाम भी बहुत ज़्यादा सुर्खियों में था, लेकिन मिल्खा सिंह भी कहते थे कि ये बहुत अच्छा दौड़ता है। सामान्य दौड़ में हिस्सा लेता है, लेकिन कोच कहता है कि तुम्हें बाधा दौड़ में हिस्सा लेना चाहिए, और वो अपनी कोच की बात मानता था और कोच की बात मानने की वजह से उसने बाधा दौड़ में हिस्सा लिया और साल उन्नीस सौ उनचास से ये अपनी नौकरी की शुरुआत करता है। 1950 से लेकर 1960 तक बाधा दौड़ में हर साल राष्ट्रीय चैंपियन चुना जाया करता था। 10 साल में 7 बार राष्ट्रीय चैंपियन बनना अपने आप में बड़ी बात होती है। उन साल उन्नीस सौ बावन में टोक्यो में एशियन गेम्स चल रहे थे, उस एशियन गेम्स में भी ये हिस्सा लेने के लिए जाता है और सब कहते थे कि ये जीतेगा क्योंकि इसके टक्कर का पूरी दुनिया में कोई खिलाड़ी हो ही नहीं सकता, पूरी दुनिया में इसके बराबर कोई एथलीट हो ही नहीं सकता। जब ये टोक्यो जाता है और वहाँ जाने के बाद जब दौड़ का नंबर आता है तो दौड़ने के लिए जब खड़ा होता है तो ये नंगे पैर था, क्योंकि इसने अभी तक अभ्यास किया था नंगे पैर दौड़ने का। लेकिन वहाँ जो एशियन गेम्स चले थे उन्होंने कहा कि जूतों के बिना आप दौड़ ही नहीं सकते। तो ये इस बात पर लड़ने लगता है। पान सिंह तोमर कहते हैं कि ऐसा ये गलत है, आपको अगर यही सब कराना था तो मुझे पहले क्यों नहीं अभ्यास कराया। और उस उसमें हिस्सा लेता है, लेकिन हिस्सा लेने के बाद वो टोक्यो में सिर्फ प्रतिनिधित्व ही कर पाता है, कोई मेडल जीत नहीं पाता और इसी बात का उसे अफसोस भी रहता है। इसकी जो आर्मी में था तो उसकी लाइफ बहुत अच्छी चल रही थी, लेकिन आर्मी में रहते हुए इसके गांव से चिट्ठियाँ आया करती थी और चिट्ठी में एक बात हमेशा लिखी होती थी कि भैया नक्शे में ज़मीन कहीं है और भूमि कहीं है। इसी बात को लेकर अक्सर झगड़ा होता रहता है, फसाद होता रहता है, आप कुछ करते क्यों नहीं हैं। और इसी बात को देखते हुए उसका जो भाई होता है, भाई ने, क्योंकि इनके नाम ढाई बीघा ज़मीन थी, सवा बीघे खुद के नाम, सवा बीघे इसके भैया के नाम। अब इस ढाई बीघा ज़मीन पर उसके भैया ने मजबूरी में कर्ज ले लिया था गांव के दबंगों से। जब गांव के दबंगों से कर्जा ले लिया था तो उनसे कहा था कि भैया जब पैसे हो जाएंगे तो दे देंगे, लेकिन गांव का जो दबंग होता है बाबू लाल तोमर और उसका दोस्त, उसका परिवार का होता है जनरल सिंह, इन्होंने उस पैसे के बदले में ज़मीन पर कब्जा कर लिया था। और इसी बात को लेकर गांव में अक्सर झगड़ा होता था और ये झगड़े की बात पहुंचती थी पान सिंह तोमर के पास फौज में। पान सिंह तोमर का अपना नाम होता था, लोग बड़ी रेस्पेक्ट करते थे और इसी वजह से जब गांव के झगड़े को देखते हुए कहता था कि मुझे अपनी माँ से प्यार है, अपनी ज़मीन से प्यार है। इसीलिए उसने साल उन्नीस सौ उन्यासी में अपनी नौकरी को छोड़कर, यानी कि वक्त से पहले ही रिटायरमेंट लेकर वो गांव आ जाता और गांव आने के बाद उन लोगों से बातचीत करते हैं, लेकिन बातचीत से कोई मसला हल नहीं होता। उसके बाद समाज के जिम्मेदार लोगों को एकजुट करते हैं और पंचायत आयोजित कराई जाती है और पंचायत में ये फैसला लिया जाता है कि जो ढाई बीघा ज़मीन है पान सिंह तोमर उसके भैया की, इस ज़मीन को छुड़ाने के लिए उन्हें जो पैसे उधार लिए थे, कर्जे पे लिए थे, वो पटा दिए जाएं और उसके बाद वो ज़मीन ले ली जाए। लेकिन पंचायत सही फैसला देती है और पंचायत के सही फैसले को जो दबंग होता है बाबूलाल तोमर और उसका भैया जनरल सिंह मानते ही नहीं हैं। उसके बाद फिर इसे थोड़ी परेशानी होती है और यहाँ से फिर सीधे थाने जाते हैं और थाने जाने के बाद ये एक शिकायत दर्ज कराने की कोशिश करते हैं कि मेरी ज़मीन पर कब्ज़ा कर लिया है, तो पुलिस सुनती ही नहीं है। जब पुलिस सुनती नहीं है तो इसके बाद पान सिंह तोमर, क्योंकि उन्हें राष्ट्र लेवल पर पहचाना जाता था, स्पोर्ट्स में थे और देश के लिए कई मेडल मेडल लेके आए थे, वो डीएम साहब के पास जाते हैं। कलेक्टर के पास जाने के बाद पूरा वाक़या बताते हैं। कलेक्टर एक दिन तारीख निर्धारित करते हैं, कहते हैं कि मैं आऊँगा। उसके बाद बैठकर एक मीटिंग करते हैं। मीटिंग में जो फैसला होगा उसको कोशिश करेंगे मनाने की।
डीएम साहब के सामने मीटिंग होती है और मीटिंग में गांव के ज़िम्मेदार लोग आते हैं और जो फैसला पहली पंचायत में हुआ था वही फैसला दूसरी पंचायत में भी होता है। ज़मीन छुड़ाने के लिए आपको जो कर्ज लिया है वो पटाना पड़ेगा और आपकी ज़मीन आपको वापस मिल जाएगी। पान सिंह तोमर कहते हैं कि ठीक है, आप जो कह रहे हैं मैं इसको मानने के लिए तैयार हूँ। लेकिन बाबूलाल तोमर इस बात को मानने को तैयार ही नहीं थे और ना ही उसके परिवार के बाकी साथी मानने को तैयार थे और यहीं से इनकी ज़िंदगी का खेल बिगड़ना शुरू हो जाता है। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन एक दिन होली का त्यौहार था और ये लड़का इस बात पर ज़्यादा इनके जो बेट इन पे दो बेटे होते हैं, उनकी पत्नी और उनकी माँ, ये परिवार होता है, बाकी जो ख़ानदान के लोग होते हैं वो अलग थे। बड़े वाले जो बेटे ने जाकर विरोध किया होली के दिन और इसी बात पर उस लड़के को बहुत मारा गया, पीटा गया बाबूलाल तोमर की वजह से। अब यहीं से ये पान सिंह तोमर सीधा थाने जाते हैं और थाने जाने के बाद शिकायत करके आते हैं, लेकिन पुलिस वाले उनकी कोई सुनवाई कर ही नहीं रहे थे। पहले ज़मीन को लेकर, फिर बेटे की पिटाई को लेकर। अब ये बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, फिर उच्च अधिकारियों के पास जाते हैं, उच्च अधिकारी भी इनकी कोई बात नहीं सुनते हैं। यही बात जब बाबूलाल को पता चलती है कि पान सिंह तोमर लगातार अधिकारियों के पास जाते हैं और अधिकारियों के पास जाने का ये लगातार हमारे ऊपर कार्रवाई कराने की मांग करते हैं, तब बाबूलाल तोमर को बहुत गुस्सा आता है और एक दिन तारीख तय करता है और इस बात का बदला लेने के लिए वो उनके घर पर चढ़ाई कर देता है। लेकिन इत्तेफाक की बात ये थी, ना उस दिन पान सिंह तोमर और ना ही उनके भैया, ना ही उनका भतीजा घर पे थे, बल्कि घर पे थी तो उनकी पत्नी थी, उनके दोनों बेटे थे और माँ थी। और इसी दिन ये जो बदमाश होते हैं, गांव के दबंग लोग होते हैं, पान सिंह तोमर के घर में घुस जाते हैं और घर में घुसने के बाद यहाँ से किसी तरकीब से जो पान सिंह तोमर की पत्नी होती है वो सूझबूझ से काम लेती हैं और दोनों बच्चों को यहाँ से लेकर अपने भाग जाती हैं, उन बच्चों की जान बचाती हैं। लेकिन जो पान सिंह तोमर की माँ होती है वो घर के अंदर ही मौजूद थी और घर के अंदर मौजूद होने की वजह से उन दबंगों ने इनकी माँ को बहुत ज़्यादा मारा पीटा, बंदूकों की बट से मारा, खूनम खान कर दिया। और जब पान सिंह तोमर बाद शाम को घर आते हैं तो माँ ने अपने बेटे से कहा कि आज तेरी वजह से मैं बहुत ज़्यादा पिटी हूँ, ना तो तू ज़मीन छुड़ा पा रहा है, ना ही अपने बेटे का बदला ले पा रहा है, और आज तेरी माँ को भी उन्होंने मारा है। यही बात पान सिंह तोमर को चुभ जाती है। पान सिंह तोमर की माँ कहती हैं कि यदि तो तुझे कसम है, अगर कल का सूरज निकलने से पहले पहले तूने मेरी इस पिटाई का बदला ना लिया तो फिर तू मेरा बेटा कहलाने लायक नहीं बचेगा। पान सिंह तोमर जब ये बात सुनते हैं तो अपनी माँ की कसम खाते हैं और कहते हैं कि मैं इसका बदला ज़रूर लूँगा। लेकिन नियति को कौन बदल सकता है, इस पिटाई से उनकी माँ की मौत हो जाती है और इन्हें और ज़्यादा तगड़ा झटका लगता है। इसी बात को देखते हुए उन्हें पान सिंह तोमर ने अपने परिवार के लोगों के साथ मिलकर एक गैंग बनाते हैं। बाबूलाल तोमर, जनरल सिंह को इनको मौत के घाट उतार देते हैं और इनका समर्थन करने के लिए आए थे हवलदार सिंह, लायक सिंह, इनको भी मार देते हैं। और जब चार लोगों की हत्या कर देते हैं, इसके बाद ये चंबल की तरफ निकल जाते हैं और चंबल की तरफ निकलने के बाद एक दिन दो दिन इस तरह से घूमते घामते चले जाते हैं और ये बात पूरे इलाके में फैल जाती है कि जो भारत के लिए मेडल जीत के लाया करता था, जो कि सेना में था, आज वो व्यक्ति बागी बन गया है, डकैत बन गया है। पुलिस वाले इनका पीछा करते हैं, पकड़ने की कोशिश करते हैं। फौज के सारे नियम कानून जानते ही थे। इन्होंने बाकी लोगों को तो खैर नहीं मारा, लेकिन किसी की भी पकड़ करते थे। लगभग अपने जीवन काल में बावन से ज़्यादा अपहरण करे थे, डकैती भी की थी, लूट भी की थी। लेकिन एक दिन की ज़िंदगी का ऐसा दिन आता है और वही इनकी ज़िंदगी का सबसे ख़राब दिन साबित होता है। दरअसल भिंड ज़िले का एक गांव में इन्होंने पहले ही सूचना भिजवाई थी कि आज का खाना हम तुम्हारे यहाँ पर खाएंगे, खाने का इंतज़ाम कर लेना। ये खाना खाने के लिए वहाँ पहुँच जाते हैं, खाना खा रहे थे। उसके बाद जब यहाँ से निकलने की तैयारी में थे तभी पुलिस से मुठभेड़ हो जाती है और इनका भाई होता है जिसका नाम होता है मातबीन, और इस पुलिस मुठभेड़ में वो मारा जाता है। इसी बात का इन्हें पान सिंह तोमर को बहुत धक्का लगता है, झटका लगता है और वो कसम खाते हैं कि मैं इसका बदला ज़रूर लूँगा। कुछ टाइम के बाद वो आते हैं और इसी गांव में हमला बोल देते हैं, इसी घर पर जिस जहां रुके थे, जहां खाना खाया था, और वहीं छः लोगों को वो मौत के घाट उतार देते हैं। यही बात जब अखबारों के माध्यम से लोगों को पता चलती है और एक दूसरे के माध्यम से लोगों को पता चलती है, बात सरकार तक पहुंचती है, बात केंद्र तक पहुंचती है और फिर सरकार आदेश देती है कि पान सिंह तोमर को किसी भी कीमत पर छोड़ा ना जाए। और जब पान सिंह तोमर को पकड़ने के लिए जाएं या एनकाउंटर करने के लिए जाएं तो 10 गुना ज़्यादा पुलिस उनके लिए लेके जाई जाए। और 1 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी को जो एसपी भिंड होते हैं, जिनका नाम विजय रमन होता है, उनको सूचना मिलती है और ये उनका एनकाउंटर कर देते हैं। और ये एनकाउंटर जब होता है तो इसके बाद साल 2012 में एक फ़िल्म आती है और उनकी फ़िल्म जब बनती है जिस पर इरफान खान ने रोल अदा किया है, उस फिल्म के आने के बाद फिर लोगों को पता चलता है कि पान सिंह तोमर नाम का भी एक डाकू रहा है जिन्होंने देश के लिए मेडल भी लेके आए। यदि पुलिस उनकी वक्त पर बात सुन लेती तो शायद पान सिंह कभी डकैत नहीं बनते। वो एक अच्छे और भले बढ़िया इंसान थे। सब ये कहते हैं उनके बारे में कि वो अच्छे मजाक किया करते थे, हंसी किया करते थे। उनके जो दोनों बेटे होते हैं, दोनों बेटों को वो फ़ौज में भर्ती कराने की पूरी कोशिश करते हैं। इनमें एक बेटा फ़ौज में भर्ती होता है जबकि दूसरा बेटा किसी और नौकरी में भर्ती होता है। बताया जाता है कि एक बेटा सूबेदार की पोस्ट से रिटायर हो चुका है जबकि दूसरा बेटा शायद सीबीआई में या किसी और विभाग में वो नौकरी कर रहा है। परिवार झांसी में शिफ्ट हो गया है। गांव तो इतना आना जाना नहीं होता है, लेकिन गांव के लोग उन्हें आज भी याद करते हैं। गांव के लोग जब मीडिया वालों से कहते हैं कि जो ज़मीनें हैं वो नक्शे में कहीं हैं और वो नपत में कहीं और मिली हैं, और शायद इसी बात को लेते हुए ही गांव में झगड़ा था। ये जो ज़मीन का झगड़ा था पान सिंह तोमर और उनके गांव के जो बाबूलाल तोमर होते हैं, यही झगड़ा था कि जो ज़मीन थी वो पान सिंह तोमर की उस मौके पर नहीं थी बल्कि कहीं और थी। लेखपाल ने या किसी ने या सरकारी तंत्र ने उस जगह को किसी गलत स्थान पर नापतोल कर दिया था और इसी बात से उसने उस ज़मीन पर कब्जा छोड़ने को तैयार नहीं था। और यहीं से न जाने कितने लोगों के अपहरण होते हैं और कितने ही लोगों की हत्याएं होती हैं और एक एक अच्छा खासा इंसान डकैत बन जाता है। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। आप जहाँ भी रहें अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।